अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के मौके पर योग गुरु बाबा रामदेव ने देश के लोगों को शुभकामनाएँ देने के साथ ही एलोपैथी पर जमकर हमला बोला है। उन्होंने कहा, देश में एलोपैथी की जहरीली दवा खाकर करोड़ों लोग मर रहे हैं। इस तरह उन्होंने एलोपैथी का विकल्प भी लोगों को सुझाया। आइए पढ़ते हैं बाबा रामदेव ने मीडिया से बात करते समय क्या कहा। बाबा रामदेव बोले, इस आज़ादी के महोत्सव पर हमने संकल्प लिया है कि देश में स्वदेशी के अभियान को और मुखर करेंगे। चिकित्सा की स्वाधीनता का देश में बहुत बड़ा सपना बाकी है, क्योंकि एलोपैथी की जहरीली दवा खाकर देश में करोड़ों लोगों की मौत हर साल हो रही है। हाल ही में उनको इस संबंध में कोर्ट में कानूनी लड़ाई भी लड़नी पड़ी थी। सुप्रीम कोर्ट ने भी उन्हें इस मामले में माफी मांगने को भी कहा। हालाँकि हाल ही में उन्हें उच्चतम न्यायालय की ओर से राहत मिली है।
चिकित्सा की स्वाधीनता का तो अभी बहुत बड़ा सपना बाकी है, क्योंकि एलोपैथी की जहरीली दवाइयां खा खा करके करोड़ों लोगों की मौत हर साल हो रही है। हमने दुनिया का इतिहास पढ़ा है कि ब्रिटिशर्स ने पूरी दुनिया में अपना राजनीतिक साम्राज्य कायम करने के लिए 10 करोड़ से ज्यादा लोगों का कत्ल किया। ऐसे ही इस्लाम के नाम पर भी करोड़ों लोगों का कत्ल हुआ है। लेनिन, मार्क्स और माओ की जो क्रांतियों के नाम पर कत्ल हुआ है विश्व युद्धों में और अलग-अलग त्रासदियों में करोड़ों लोग मारे गए, लेकिन हर साल करोड़ों लोग निर्दोष मर रहे हैं जहरीली दवाएं, सिंथेटिक दवाएं खा खा करके। जो चिकित्सा की स्वाधीनता का आंदोलन है पतंजलि वेलनेस योगग्राम निरामयम, इसको हम और मुखर करें।